Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बना के लाई हूँ paya recipe. जी हाँ, ये बकरे का paya recipe है जो village style में बना रही, एकदम सिंपल। देखिए ये बना चुकी हूँ। आया ना देख के मुंह में पानी, तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता ही है। बहुत ही अच्छा बना है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है और एकदम झटपट टेस्टी, एकदम मज़ा आ जाएगा। आप लोगों को किस किस को ये paya recipe अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बताइएगा कौन कौन खाया है इसको। देखिए इसको मैं बना चुकी हूँ, इसको मैं टेस्ट करके बताती हूँ। इतना टेस्टी लगता है और बहुत ही हेल्दी है जी। जिसका भी अभी हाथ पैर में दर्द होता है, कमर दर्द होता है और जिसका भी थोड़ा एक्सीडेंट हुआ रहता है, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। बहुत ही टेस्टी है। देखिए इतना मज़ेदार, मैं जूम करके दिखाती हूँ। देखिए देखिए कितना सुंदर इसका एक्स्ट्रा ग्रेवी देखिए मैं डाल रही हूँ। बहुत ही थिक ग्रेवी बनी है जो कि बहुत ही टेस्टी है। आप रोटी राइस ऐसा खाइए। अगर इसको थोड़ा सा जूसी जैसा मैं बताऊंगी आगे चलकर, जूस रख के सूप के जैसे भी पी सकते हैं, जिसका भी बहुत ही टेस्टी लगता है जी। चलो बनाते हैं, let's go. सबसे पहले कुकर ले लीजिए। जी हाँ, हम लोग कुकर में बनाएंगे तो अच्छा बनेगा। इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच तेल, बस। इसके अंदर और तेल नहीं डालेगा क्योंकि खुद उसके अंदर बोन के अंदर उसको ऑयल कंटेंट ज़्यादा रहता है, इसीलिए। ये खड़े मसाले दो दो ले लीजिए, लौंग इलायची ये सब कुछ सब दो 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 ले लीजिए। आपके पास जो जो अवेलेबल है। मेरे पास इलायची भी नहीं थी, मैंने इसे ही डाल दिया खड़ा मसाला। देखिए इसको डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है, थोड़ा सा खुशबू आने तक। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। जैसे थोड़ा सा मसाला का खुशबू आने लगे, फिर इसके अंदर डाल रही हूँ ये देखिए छः सात बड़े ऑनियंस, ये रफली काट लिया है मैंने ऑनियंस और मिर्चियाँ चार पाँच। जी हाँ, village style बता रही हूँ तो फिर भाई इसके अंदर कोई मसाले वसाले नहीं पीसेंगे, ये सिंपल ही बनेगा, है ना। इसको अच्छे से भूनना है ऑनियंस को। ऑनियन को जब भी, भी आप अच्छे से भूनेंगे एकदम मस्त, तो आपको मसाला वसाला पीसने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ऑनियन मरून कलर हो जाता है तो वैसे ग्रेवी बनते बनते वो गलने लगता है ना, उसका स्वाद एकदम अलग ही रहता है जी। इसको थोड़ा सा गलने में मदद करने के लिए इसके अंदर डालेंगे हम लोग एक चम्मच उतना नमक। जी हाँ, नमक डाल ले। फिर इसको अच्छे से पाँच मिनट तक देखिए मैंने उसको अच्छे से भून लिया है। देखिए गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इसको लगातार ऐसे भूनते रहे, लगातार भूनते रहिएगा, बीच बीच में आके आके ऐसे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। फिर इसके अंदर डालूंगी, देखिए गोल्डन कलर आ गया है। फिर इसके बाद इसके अंदर डालूंगी पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर, रफली काट के वो भी डाल दीजिए, मस्त गल जाएगा क्योंकि कुकर में बना रहे हैं। कुकर में सीटी लगी तो एकदम ग्रेवी एकदम थिक बन जाती है। mutton जी भी है ना, कुकर में बनाते हैं ना जल्दी भी पक जाता है, उसका ग्रेवी भी बहुत अच्छा बनता है। फिर इसके अंदर डालूंगी एक चम्मच उतना नमक। आप paya को देख के डालिएगा।
फिर इसके अंदर डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मैंने मिर्चियाँ डाला है, लेकिन हमारे घर स्पाइस स्पाइस खाते हैं करके मैं और दो चम्मच मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। फिर थोड़ा सा और नमक डाल रही हूँ, टमाटर भी गलना चाहिए ना, इसीलिए नमक अपना देख लीजिएगा, जब पानी डालेंगे ना तब चेक कर लीजिएगा। फिर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतना टेस्टी बनता है जी, क्या बोलूँ, बहुत ही अच्छा। जैसे मैंने बोला कि जैसे अभी किसी का एक्सीडेंट होता है तो हड्डी उड्डी क्रैक हो गई रहती है ना, उस टाइम में इसका सूप, सूप के साथ ऐसे जब मैं दिखाऊंगी आगे चलकर, जब पानी पानी रहेगा सूप के साथ इसको दो तीन बार पिलाए ना, उनका मस्त जल्दी जुड़ जाता है हड्डी। देखिए ये अदरक लहसुन कूटा हुआ, जी हाँ कूट के डाला है मैंने, कुछ नहीं किया, सिर्फ अदरक लहसुन को अच्छे से कूट दिया, डाल दिया। बोला है ना मैंने सेम village style बताऊंगी करके, इसीलिए। विलेज में क्या हंडी रहती है बड़ी सी ऐसी गोल वाली, उसके अंदर बना के और चूल्हे पे बनाते थे तो धीमी मतलब एक लकड़ी रख के उसको धीमी आंच जैसे बनते छोड़ देते हैं। तो दिन में जैसे स्टार्ट कर देंगे वो अपना काम करते रहते हैं, पानी डाल के वो पकते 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 मस्त खाने के टाइम तक पक जाता है। जो हंडी में बन रहे तो दो तीन घंटे लग, दो घंटे तो लगेंगे ही, और हमारे कुकर में तो हो जाएगा जल्दी से। फिर इसके अंदर डाल रही थोड़ा सा पानी ताकि टमाटर गल सके। इसको ऐसे थाली रख दिया है मैंने ताकि मैं टमाटर गल सके, टमाटर गल सके। देखिए टमाटर गल चुका है, ये पूरा देखिए ऑयल, ऑयल बाहर आ रहा है। तो इसको और एक बार मिला लूँगी मैं, और इसे थोड़ा थोड़ा ऐसा ऐसा दबा के ऐसे कर देंगे ना टमाटर को, ऐसे ही गल जाएगा। लेकिन थोड़ा सा भुनेंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो भुना बना मसाला बताई हूँ मैं, अगर उसको भी डाल के आप बनाएंगे तो और जल्दी बन जाएगा जी। आपने ट्राई किया है कि नहीं भुना मसाला के साथ सब्जी बनाना? मैंने तो बताया है, बहुत ही अच्छा लगा, बहुत जन को बहुत पसंद आया। उन्होंने मुझे स्पेशली सामने से बोला कि आपने भुना मसाला बता के बहुत अच्छा लगा। तो आप लोग भी ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। ये है, ये कुछ आठ पाए है, है वहीं पे उन्होंने मतलब उसका हेयर और निकाल के पूरा क्लीन करके दे देते हैं, जहाँ पे paya मिलता है सुपेला में <laughs> पतारी में जगह, वहाँ पे सुपेला में सब मीट का मिलता है ना, वहाँ पे पूरा क्लीन करके मेरे हस्बैंड लेके आ गए। तो उन लोग ये पूरा गर्म पानी में पूरा एकदम हेयर और क्लीन करके दे देते हैं। फिर घर में आके मैंने एक और बार वॉश करके फ्रिज में रख दिया था। फिर इसको अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ा सा भूनना है इस मसाले में, तभी तो अच्छा लगेगा ना। ये paya को अच्छे से भून लेना है। ये बहुत ही हेल्दी है। जैसे कोई ठंडी का मौसम में तो मैं दो, एक दो बार तो ज़रूर बनाती हूँ इसको, क्योंकि हमारे घर में म-, मम्मी लोग हैं, उनका भी कमर में दर्द रहता है और मैं भी काम करती हूँ तो मेरे भी पैर हाथ में दर्द होता है। ठंडी के मौसम में थोड़ा होता है ना, तो बहुत ही अच्छा काम करता है। जैसे लाती ही हूँ, मतलब एक दवाई जैसे ही है, इसको खाइए ज़रूर, जो भी खाते हैं नॉनवेज इसको ज़रूर खाइएगा, बहुत अच्छा रहता है हेल्थ के लिए भी। तो अभी आया था तो फिर मैंने बोला चलो आपको बताया जाए। फिर इसको पाँच मिनट ढककर फिर इसको अच्छे से भून लेंगे। बस ये भूनने तक के भाई जी, नहीं तो उसके बाद कुकर में सीटी लगा ही देना है। इसको अच्छे से पाँच मिनट ऐसे भून लेना है।
देखिए, कोई तेल उल ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं, जो चार चम्मच मैंने स्टार्टिंग में डाला बस वही है। और इतना टेस्टी लगता है कि बच्चे लोग भी बहुत पसंद से खाते हैं। देखिए, इस अच्छे से भुन गया है। कोई कलर नहीं डालना है, कुछ नहीं, कोई मसाला पीसना नहीं है, बस इसको थोड़ा प्रोसीजर इसको फॉलो कर लो, बहुत ही अच्छा बनेगा। जो mutton उटन खाते हैं वो भूल जाएंगे आप लोग इस paya को खाएंगे तो। फिर इसके अंदर इसके अंदर पानी का कोई नाप नहीं है, मैं आपको बता रही हूँ। वो paya पूरा डूबने तक पानी डालना है, क्योंकि हमें कुकर में डालना है और ये paya बहुत अच्छा पकता है। अगर नरम paya रहे ना तो वो सात सीटी में पक जाएगा, नहीं तो फिर वापस लगाना ही पड़ता है। तो इसको भर के पानी डालिएगा, जो अपनों को जो paya दिख रहा है ना वो paya डूबने तक, है ना, भर के पानी डाल दीजिए। ज़्यादा पानी डालेगा तो भी कोई बात नहीं, बाद में भी हम पका सकते हैं। कम रहेगा जल जाएगा, टेस्ट ख़राब हो जाएगा। फिर बता रही हूँ, paya डूबने उतना पानी डालना है हमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। देखो ऐसा paya डूब गया, उतना पानी डाल लें, है ना। इसको डालने के बाद कुकर का अभी हम लोग लिड लगा लेंगे। देखिए इस तरह से बता रही हूँ आपको, कुकर कैसे लिड लगा लेना है। लिड लगा के लो टू हाई फ्लेम, बीच वाले फ्लेम में इसको सात सीटी आने देना ही है। जी हाँ, सात सीटी आने देना ही है लो टू मीडियम फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे नहीं, ना ही लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम बीच वाला फ्लेम पे इसको सात सीटी बराबर आना है, हिलाना हुलाना नहीं है। देखिए आ रहा है, सातवां सीटी है मेरा। छः सीटी तो मैंने बजवा दी है, सातवां सीटी आपको दिखा रही हूँ मैं। देखिए अच्छे से सीटी उसको आने देना है, मतलब पेशेंस से बनना है इसको। तो मॉर्निंग जल्दी उठिए, अगर मॉर्निंग बनाना है तो जल्दी उठा है, उठना है, नाश्ते के बाद इसी को चढ़ा लेना है। फिर आप अपना काम करते रहे, राइस बनाते रहे, घर का काम करते रहे, बस सीटियों पे नज़र रखें। देखिए सातवां सीटी हो गया। इसको पूरी तरह ठंडा होने देना है, गर्म में नहीं खोलना है, है ना, गर्म बहुत रहता ऊपर आ जाएगा। देखिए पूरा उसका ठंडा होने के बाद इसको मैंने खोलना है। इससे हमेशा जद्दोजहद मेरे को ढक्कन खोलते समय कुकर का। देखिए कैसा उबल रहा, क्या कलर आया। देखिए कोई बोलेगा आपने घर में बना, बाहर से लेके आए, बोलेंगे इतना टेस्टी है। देखिए कितना मस्त उसका कलर, और मेरे को लग रहा नहीं है ये पकाए करके, थोड़ा हार्ड है ये, फिर भी मैं दिखाती हूँ, चेक करती हूँ। देखिए कड़क है, ये पका नहीं है, थोड़ा हार्ड वाला है ये। सात सीटी के बावजूद भी ये नहीं पका है, मतलब इसको और सीटियों की ज़रूरत है।
एक एक का क्या एकदम कभी कभी नरम भी आ जाता है ना अच्छा वाला, तो वो अच्छा तो ये भी है, तो थोड़ा सॉफ्ट वाला तो पाँच सात सीटी में पक जाए। देखो ये मेरे हस्बैंड चेक कर रहे हैं, नहीं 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 पका बोल रहे हैं। <laughs> इसको हम लोग और सीटी लगा लेते हैं, है ना। लेकिन सात सीटी तक ही रखना है, फिर खोल के देखना है, नहीं होगा तो फिर आप वापस थोड़ा और पानी डाल देती हूँ मैं, आधा कप उतना पानी, क्योंकि कम हुआ रहेगा ना सीटी से, आधा कप उतना पानी। फिर मैं बता रही हूँ, पानी ज़्यादा होगा तो कोई बात नहीं, फिर ढक्कन लगा के हम लोग उबाल सकते हैं। कम हुआ नीचे लग जाएगा, टेस्ट ख़राब, मेहनत ख़राब और पैसे ख़राब जो सामने लेके आए पाए आपने, है ना। फिर इसको ढक्कन लगा के मैं इसको कम से कम पाँच सीटी में करूँगी। अगर किसी किसी का बहुत हार्ड रहता है, पाँच सीटी में भी नहीं पका, फिर लगाइए दो तीन सीटी, कोई बात नहीं, कभी कभी होता है, है ना। तो इसको भी फिर से लो टू मीडियम फ्लेम में पाँच सीटी इसको कर देना है। देखिए पाँच सीटी करने के बाद ये लास्ट वाला मैं थोड़ा निकाल दे रही हूँ क्योंकि टाइम हो रहा था। अगर जल्दी नहीं है तो फिर इसको ऐसे छोड़ दिए जी, है ना। पूरा ठंडा होने देना है। मैंने किया फिर भी वो बहुत गर्म था, अभी और गर्मी का मौसम है ना तो और गर्म रहता है। देखिए ऐसे, देखिए वाह, पानी है लेकिन सूप देखिए, देखते हैं पका कि नहीं। जी हाँ पक गया है, पीस देख के ही पता चल रहा है पक गया। फिर भी मैं इसको चम्मच से चेक करती हूँ। मस्त कलर आ रहा है एकदम बढ़िया सा। अगर आप किसी को ऐसा सूप ही जैसा पीना है, सूप जैसे, तो अभी बता रही हूँ मैं आपको। देखो अभी है इसमें पानी बहुत है, है ना। इसके अंदर डालूँगी आधा चम्मच उतना धनिया पाउडर, आधा से एक चम्मच डाल ले। थोड़ा मसाला गाढ़ा गाढ़ा अच्छा लगता है क्योंकि पीसे नहीं ना, इसलिए सूखे मसाले डालोगे तो बहुत टेस्ट आता है। एक चम्मच से सोचे, छोटा चम्मच है मेरा, तो एक चम्मच डाल रहे, एक चम्मच गरम मसाला जो घर में बनाया मैंने बता चुकी हूँ, वो डाल ले। डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर ले। देखिए कितना मस्त दिख रहा है, टेस्टी टेस्टी। फिर इसके अंदर है ना, जैसे ये पानी का दिख रहा है ना, जैसे कि बोल रहे हो ना सूप जैसा पीना है किसी को, तो इस स्टेज पे आप लोग कटोरी में निकालें, दो दो तीन पीसेस निकाले, ग्रेवी निकाले, फिर पीजिए। सूप जैसा अच्छा लगेगा पीसेस भी खाते हुए। ये डाल रही एक पाउच, ये mutton मसाला है, कोई भी ब्रांड का लीजिए, mutton मसाला डालने से एकदम मस्त उसका अरोमा टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर नहीं है mutton मसाला तो चिकन मसाला होगा तो भी डाल लीजिए, नहीं तो गरम मसाला भी एक और चम्मच बढ़ा ले, है ना। एक चम्मच डालते दो चम्मच डाल रहे। कितना थिक है देखिए, कुछ भी नहीं किए हमने, उतना मस्त थिक है, देखिए कितना अच्छा पक गया है। देखने से पता चल रहा है, देखो हड्डी देखो कितना नरम हो गया है। मैं फोक के देखती, फोक मदद से, इधर ये, ये देखिए क्या सॉफ्ट बना, देखो मतलब स्किन में चला जा रहा है, आ, गिर गया, स्किन में चला जा रहा है, मतलब ये पूरा अच्छे से पक गया। बहुत गर्म है ना जी, तो उसको छू नहीं पा रही, लेकिन ये अच्छे से पक गया। याद रखिएगा पाँच सात सीटी पहले, अगर नहीं पका तो पाँच सीटी, फिर भी नहीं पका फिर थोड़ा पानी डालें, फिर तीन चार सीटी डालें, ऐसा करके पकाएं। देखिए इस स्टेज पे बोले ना सूप जैसे, अगर आपको दो एक बोल में ले ले सूप और दो तीन पीसेस लेके ऐसे जो भी बीमार है उनको दे, जैसे सूप पीने का मन करता है और ऐसे भी बच्चे लोग सूप पीने का मन करता है तो ऐसे दीजिएगा। ऐसे पानी पानी में सूप में बहुत अच्छा लगता है। नहीं अगर हम लोग को खाने में खाना है तो फिर हम लोग और थोड़ा इसको थिक कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम किया था मैंने, अभी देखिए एकदम मस्त गाढ़ा बन गया है। बस धनिया पत्ती काट के डाल लीजिए, रोटी राइस ऐसे ही खाइए, बड़ा मज़ा आता है। तो कल तो मैं बना ही रही थी, मेरा बेटा ट्यूशन से आया तो उसको मैं बोली टेस्ट कर करके कटोरी में ऐसा सूप के साथ दिया मैंने एक पीस paya का, और हस्बैंड को भी दिए, तो उन लोग को बहुत अच्छा लगा, बहुत ही टेस्टी था, बहुत ही अच्छा लगा। तो ऐसा कभी-कभी थोड़ा सा mutton में भी वैरायटी करो तो अच्छा भी लगता है। देखिए इसको मैं सर्व करके बता रही, इतना टेस्टी, इतना यम्मी, अच्छा लगा। Like share subscribe my channel और एक कमेंट्स तो ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.